दोस्तों नमस्कार आज मैं आपको एक अयाश राजा की कहानी सुना था आपने बहुत पहले एक चौती पास राजा की कहानी सुनो देखिन आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रहा हूँ वो सच कहानी है वो तथ्यों के आधार पे है मैं आपको evidence भी दिखाऊंगा और फिर बताईएगा कि क्या इस कहानी में सच है या नहीं दोस्तों दो कहानिया एक साथ समझनी होंगे एक था आयाश क्रूर राजा उसका नाम था नीरो ये कहा जाता है कि जब रोम जल रहा था तो नीरो बांसुरी बजा रहा था ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि उसको अपने महल का एरिया बढ़ा करना था उसको वहाँ पे अपनी शान व शौकत के और इंतजाम करने थे लेकिन आसपास के बस्तियां जो थी वो ऐसा करने नहीं दे रही इसलिए उसने बस्तियों में आग लगवा दी क्योंकि जब आग लगेगी तो सकुछ नस्ट हो जाएगा फिर वो सफाई हो जाएगी और जब सफाई हो जाएगी तो फिर राजा वहाँ पे अपना महल बनवा सकता है और महल को बढ़ा कर सकता है नीरों के बारे में ये कहा जाता है दोस्तों कि जब वो सत्ता में आया तो लोगों को लगा कि अच्छा काम करेगा क्योंकि वो अगस्त जो राजा थे रोम के उसका उत्रादिकारी था उसका बंसेज था तो लोगों को लगा कि क्योंकि अगस्त बहुत रिस्पेक्टिवल महां के राजा थे तो शेर ये इनसान भी अच्छा काम करें लेकिन जैसे जैसे वक्त बीता लोगों को इस विक्ति की सचाई पता लगी और लोग उससे नफरत करने लगे और हालत यहां तक आ गई कि उसको महल छोड़के भागना पड़ा और महल छोड़के भागने के समय उसने आत्म हत्या करने की भी सोची लेकिन उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो आत्म हत्या कर ले उसने अपने साथ जो सैनिक थे उनको बोला कि आप यहां पे कबर खो दिये और वहां पे उसने अपने एक सैनिक को कहा कि अब आप मुझे मेरी हत्या कर दीजिए और मेरे को इसमें दपना दीजिए ऐसे हुई उसकी मौत लेकिन जब वो सत्ता में आया तो सबसे पहले उसने क्या किया उसने अपने सगे सब्वंदियों को रास्ते से हटाया यहां तक कहा जाता है कि उसने अपने पूरे परिवार तक की हत्या करवा दी ताकि कोई उसका विरोध ना कर सके यह थी रोम के सामराज्य में जो वहां का राजा था जिसको हम बोलते हैं नीरो उसकी कहानी मुझे लगता है कि अभी तक इस तरह की कहानी हिंदोस्तान में नहीं थी लेकिन अब भारत को अपना नीरो मिल गया है बहुत सिमिलारिटी है जो कहानी में आपको सुनाने जा तो आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रहा हूँ वो है भारत के नीरो की इसलिए आप इस वीडियो को लाइक करिए शेर करिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है दोस्तों बात है आज के राजा केजरिवाल की क्योंकि विधान सवा में खड़े होके उन्होंने कहा था दिल्ली के राजा हम है यह एलजी होता कौन है मतलब जिस समिधान ने और जिस समिधानिक पद ने उसको मुख्यमंत्री बनाया पहले भाशन में उन्होंने यही बोल दिया कि साथ दिल्ली के राजा हम है और यह एलजी होता कौन है हमें बताने वाला रोकने वाला दूसरी बात है केजरिवाल जैसे ही सत्ता में आई इन्होंने सबसे पहले क्या किया अपने साथ जो लोग थे जिन्होंने मिलके आम आदमी पार्टी बनाई थे उन्हों सब को रास्ते से हटाए क्योंकि वो लोग समझदार थे जन्ता ने केजरिवाल का साथ क्यों दिया क्योंकि इसने अन्ना हजारे का साथ ही है यहां भी देखिये नीरो की जो एनलोजी आपको समझ में आई और जो मैं कहरा हूं कि जब रोम जल रहा था नीरो बंसरी बजा रहा था दिल्ली में मार्च दो हजार बाइस से लेकर 2023 तक कोविड की महामारी चल रही है और केजरिवाल शराब नीती और अपना शीष महल बनाने में व्यस्त थे अगर आप डेट्स पे जाएं तो मैं आपको डेट्स भी बता देता है डेट है दिल्ली में 23 अपरेल को अख़वार में आया कि दिल्ली में ऑक्सिजन नहीं है अ अपरेल 2021 की बात कर रहा है परवरी 21 से लेकर नवंबर 21 तक केजरिवाल की पूरी सरकार शराब नीती बनाने में व्यस्त थी आप समझे इस बात को और सेप्टमबर 2020 से लेकर जून 2022 तक केजरिवाल का शीष महल बन रहा था जब दिल्ली के हॉस्पिटलों में ऑक्सिजन न और यह बाइसाब सिरफ दंगा प्रदर्शन यह कर रहे थे धरना देने की बात कर रहे थे कि मोधी सरकार हमें सपोर्ट नहीं कर रही है शीष महल के लिए 55 क्रोड रुपे खर्च हो सकते हैं लेकिन दिल्ली में ऑक्सिजन के लिए टेंकर तक नहीं अवरेंज कर पाए और क किंदर सरकार को टेंकर रहेंज करने पड़ी एमस में ऑक्सिजन जनरेटर किंदर सरकार को लगाना पड़ा दिल्ली सरकार के पास इतना टाइम नहीं था कि वो जाके होस्पिटलों में ऑक्सिजन जनरेटर लगवा सकते हैं यह इस्तिती थी दिल्ली की तो इसलिए मैंने कह कि अब दिल्ली और भारत को अपना नीरो मिल गया है जब देश में कोविड की आग लगी हुई थी केजरी वाल अयाशी के इंतिजाम कर रहा था इस बात को आपको समझना हो और सब्वे की बात ये समझे कि दोस्तों सिर्फ करी नहीं रहा था जो इन्होंने लिखित वादे कि ये थे उनका भी सरासर उलंगन था साथ जून 2013 को एक एफिडेविड केजरी वाल ने साइन करके जनता के सामने रखा और उसमें क्या कहा साथ पॉइंट है और सातों की वेवेचना देखिए कि एक-एक करके कैसे उसकी धजियां उड़ाई देए ये एफिडेविड है शप करती की गाड़ी नहीं लूँगा लालबती तो सरकार ने हटा दी लेकिन हिंदुस्तान में सबसे बड़ी कार जो मिलती है विक्ती है वो केजरीवाल इस्तमाल करते हैं ध्यान देखिएगा पूछिएगा क्योंकि कार का मॉडल के हैं दूसरा मैं अनावेश्यक सुरक्षा नहीं लूँगा दिल्ली पुलिस के अलावा इन्होंने पंजाब पुलिस की भी सुरक्षा लिए क्योंकि इनको दिल्ली पुलिस पर वरोसा नहीं था इन्होंने पंजाब पुलिस की साहिता लिए अपनी प्रोटेक्शन के लिए किस बात का डर था एक जो आम आदमी होता ह इमानदर आदमी होता है इसको किस से डर होता है आपको क्यों कोई मारेगा अगर आप इमानदर है इसको समझना हो तीसरी बात मैं बंगला नहीं लूगा शीष महल की कहानी तो आपने सुन ली दोस्तों उस पे क्या रिपीट करें मैं सुराज की पूरी धार्णा से पूरी तर में क्या काम करना है दिल्ली की शराब नीती क्या दिल्ली की जनता से पूछ के बनाई गई जी हाँ फरजी 14,700 एमेल करवाए गए तीन पियार एजेंसी के मादे हम से ये कह कि ये जनता दिल्ली की जनता के सुझाव हैं और सब ने उसमें ये लिखाए कि ये बहुत अच्छ रहतना पड़ता है हम जब चाहते हैं वहां में शराब नहीं मिलती है अब हम जहां चाहेंगे जैसे चाहेंगे शराब पी ले ये थी दिल्ली की जनता का समर्थन आप उठाके इमेल देख लीजी मेरे पुराने वीडियो से हैं के आप केजरिवाल नामा करके एक फोल्डर ह आप उसमें चले जाएए आप कुछ सारी डिटेल मिलें मैं जन लोकपाल और चुनाव सुधार के प्रती प्रतिवत हूं आज तक आम आदमी पार्टी में इंटरनल इलेक्शन नहीं हुए सब्सक्राइब जब आम आदमी पार्टी का घोशना पत्र बना था जब इन्होंने अ लेकिन जैसे ही सत्ता में आये सबसे पहले वही अमेंडमेंट किया कि केजरिवाल आज जीवन अध्यक्ष रह सकते हैं तो इंटरनल डेमोक्रेसी ही नहीं है तो बाकी बात आप छोड़ दीजे लोगों की जमीन छीनने का अधिकार किसी को नहीं होगा यह बात अलग है कि अ पास पास के मंगलों को चीन के अपने अंदर मिला दी जो जंगल की जमीन थी वो पेड़ काट के अपने अपने विशलिश महल के अंदर मिला दी यह तो इनकी कानून के प्रती इज़त है और मैंने आम आदमी पार्टी की विचार था और उस देशों को अच्छी तरह समझ लिया है और मैं पूर्ट रहे सहमत हूँ तो यह जो लूट खसोट हुई क्या यह आम आदमी पार्टी की अवधारना थी उनकी आइडियोजी थी क्योंकि आपने तो वही किया जो आम आदमी पार्टी की आइडियोजी है तो अब आम आदमी के कारेकरता नेता समर्थक हमद गर्द और जो केजरीवाल के खास लोग हैं जिनको बहुत बुरा लगता है जब मैं केजरीवाल की सचाई बयान करता हूँ उनको बहुत बुरा लगता है कि मैं केजरीवाल को बतनाम कर रहा हूँ वही मैंने आपको कहा कि मैं तो एविडेंस के साथ बोल रहा हूँ और ने रखा, क्या इसकी सजा नहीं मिलनी चाहिए? अब आप कहेंगे जी ये कोर्ट में तो नहीं था, जनता की अदालत में तो आप ने रखा था, इसका मतलब है कि आपकी नियत खराब थी, आप जनता के साथ थोखा कर रहे थे, तो सजा तो मिलनी चाहिए. अब रही बात कि साथ मीरों ने जिस तरह से एशो अराम का इंतजाम किया, पी डबलू डी ने लिस्ट जारी करी, लिस्ट जारी करके ये बताया कि साथ किस किस तरह का एशो अराम का इंतजाम किया गया था, 19 आइटम की पूरी लिस्ट है, मैं पूरा नहीं पढ़ूँगा, क वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये शपत पत्र और केजरी वाल की आयाशी का साज़ो समान उसकी पूरी लिस्ट और उसकी कीमते सब मिल जाएं। और दोस्तों मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये जो एशो औराम की लिस्ट है ना हिंदुस्तान में पाँच भी ऐसे धनाड़े लोग नहीं होगे जिन्नों ने इतना एशो औराम का इंतिजाम अपने घर में किया होगा। इनको लगा कि बिल्ली के भाग का चीका फूट गया लूटो एश करो जितना हो सके। क्योंकि पता नहीं जिन्दगी में फिर मौका मिले या ना मिले। तो हकीकत यही है दोस्तों कि लोगों ने केजरिवाल को सिर पे रखा लेकिन केजरिवाल निकला मीरो। भारत में एक नीरो का उदय हुआ है। आपको क्या लगता है। क्या केजरिवाल की इस हरकत से आहम आदमी पार्टी को सामने आके बताना नहीं चाहिए कि वो केजरिवाल की इन हरकतों का समर्थन करते हैं या विरोध करते हैं। क्योंकि आप और हम तो बोलेंगे कि ये सब विलत हैं। उनको समझ में नहीं आता है। क्यों कहेंगे नहीं जी हमने सब कागिश देख लिए हमारे नेता ने जो किया वो सब सही है। तो क्या दिल्ली में या भारत की राजनिती में केजरिवाल जैसा आयाश राजनिता कोई हुआ जिसने टेक्स पेर के इतने पैसे लुटाएं सिरफ अपनी शान और शौकत के और मज़े की बात शपत पत्र जूटा और घर के बाहर जब निकलते हैं तो कैसे लगते हैं एक आम आद्मी की तरह और घर के अंदर क्या यह जो मानसिकता है यह जो स्प्लिट परसומitudes है यह खतरनाग यह उसी तरह से है कि एक आतंकवादी आम आद्मी की तरह महले में रह रहा है लेकिन समाज के अंदर बम बिचाने का कम कर रहा है आप भी समझते होंगे यार ये कल तक तक तो हम इसको बड़ा शरीफ आदमी समझते हैं लेकिन ये आतंकवादी निकला हमें पता नहीं था कहीं केजरिवाल के तुलना ऐसे तो नहीं होगी आपको क्या लगता है दोस्ते क्या आम आदमी के पार्टी के नेताओं को एक एक करके अपने स्टेंड क्लियर नहीं करना चीए कि ये केजरिवाल के साथ है या नहीं क्या आम आदमी पार्टी को एक प्रस्ताव नहीं पास करन हैं और यह आमादमी पार्टी के आइडिलोजिस के खिलाफ क्यों है सब खामोश क्या लगता है आपको क्या इन सब के मुग को बंद कर दिया गया है क्या यह बिना रीड हड़ी के लोग है यह सब बिक चुके हैं इनकी आत्मा मर चुकी है क्या कारण है जो भी आपके विचार कमेंट बॉक्स में लिखिए इस वीडियो को शेर करिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मुलाकात होगी एक और महत्वण मुद्दे के साथ इसके नीचे मैं लिंक दे रहा हूं आपको सारी डीटेल विद एविडेंस में यह है नद्यान रखिएगा फिलाल बंदे मा झाल भाल बंदे पिलाल करी जिए विए।